मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय आज नारायणपुर और महासमुंद जिले के प्रवास पर रहेंगे और आज वहां आयोजित कार्यक्रम में शामिल होंगे और सीएम साय नारायणपुर के रामकृष्ण मिशन आश्रम खेल परिसर में आयोजित किसान मेला-2024 में शामिल होंगे। छत्तीसगढ़ सरकार और रामकृष्ण मिशन के संयुक्त आयोजन में आज दूर दराज से हमारे किसान भाई आए हैं और हमारी सरकार ने किसानों की इन दिक्कतों को दूर करने के लिए कृषि लोन देने की शुरुआत की है, मुख्यमंत्री की ओर से कहा गया है।
एक किनारे से दूसरे किनारे तक अवलोकन किए हैं। वास्तव में सभी किसानों को हम बहुत बहुत बधाई देते हैं, धन्यवाद देते हैं। बहुत अच्छा अपने फसलों को यहाँ पर प्रदर्शनी में रखे हैं। और आज हम इस आश्रम का बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे। आज इस दूरस्थ अंचल में, आदिवासी अंचल में आज अगर इस क्षेत्र का विकास हुआ है, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में या कृषि के क्षेत्र में या यहाँ के समाज के लोगों का चहुमुखी विकास हुआ है, तो उसमें बहुत बड़ा योगदान इस रामकृष्ण मिशन का है। इसलिए उनकी जितनी तारीफ की जाए कम है। मैं रामकृष्ण मिशन का नाम बहुत सुना था, तीन तीन बार प्रदेश का अध्यक्ष भी रहा, लेकिन यहाँ आने का अवसर नहीं मिला था। मेरी जानकारी में मैं पहली बार यहाँ पर आया हूँ। वास्तव में बहुत अच्छा लगता है और यहाँ पर बसने का भी मन करता है। ऐसा ये सुंदर नारायणपुर जगह है। स्वामी व्याप्तानंद जी बता रहे थे कि यहाँ पर सिर्फ कृषि, शिक्षा, चिकित्सा ही नहीं, लेकिन और भी 181 आंगनबाड़ी केंद्र आसपास के गांव में खोले हैं। हर तरह का विकास की जिम्मेदारी इस संस्था ने लिया है। बहुत बहुत इसके आभारी हैं। और आज ये किसान मेला है। हमारा ये देश ही कृषि प्रधान देश है। भारत देश 70 से 75% लोग कृषि पर आधारित हैं। आज इस देश का जो जीडीपी है उसमें भी बहुत बड़ा योगदान हमारे देश के अन्नदाता किसान भाइयों का है। और हमारा ये छत्तीसगढ़ धान का कटोरा कहलाता है। और हमारी सरकार किसानों के लिए बहुत चिंता करती है। मैं बताना चाहूंगा कि श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी जब इस देश के प्रधानमंत्री थे, मेरा सौभाग्य था कि वो प्रधानमंत्री थे, उस समय भी मैं सांसद के रूप में काम करता था तो आप सबको मालूम है कि पहले किसानों के पास अच्छा कृषि करने के लिए पूंजी नहीं होता था। हम लोग किसान लोग महाजन लोगों से पूंजी लेते थे और सवैया डेढ़ा उसका ब्याज साल के अंत में देते थे। लेकिन श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किसानों की समस्या को दूर किया, किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू करके आज किसान क्रेडिट कार्ड में कम ब्याज में किसानों को उन्नत खेती करने के लिए आज लोन मिल रहा है। और छत्तीसगढ़ में तो पंद्रह साल हम लोग सरकार में थे डॉक्टर रमन सिंह के नेतृत्व में, तो कोऑपरेटिव बैंक में जीरो परसेंट में केसीसी की व्यवस्था हुई थी। तो ये सब दर्शाता है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों के लिए कितनी चिंतित है। हमको मालूम है कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय ही फसल बीमा योजना को सरल किया गया। पहले खाली फसल बीमा का नाम सुनते थे, उसका लाभ किसानों को मिल नहीं पाता था, लेकिन उस समय फसल बीमा योजना को भी सरल किया गया। आज किसानों को फसल बीमा योजना का भी लाभ मिल रहा है। आज इस देश में नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हुए। आज हम लोगों का सौभाग्य है 140 करोड़ भारतवासियों का कि ऐसा दूरदृष्टा प्रधानमंत्री मिले हैं जिनका ध्येय वाक्य है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। आज सबको बराबर मानते हुए आज वो पूरे देश के विकास में लगे हुए हैं और आज हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के कारण आज पूरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है। ये सब आज ज्यादा समय नहीं है बताने का, आप सब लोगों को मालूम भी है। ये हम लोगों के लिए गौरव की बात है और किसानों के लिए भी उन्होंने चिंता किया है। पहली बार तो जो कृषि मंत्रालय होता था उसी का नाम बदलकर उन्होंने कृषक कल्याण मंत्रालय किया है। मतलब सीधा सीधा उसी से लगता है कि किसानों का कल्याण करना है, कृषक कल्याण मंत्रालय। आज किसान चैनल अलग से उन्होंने शुरू किया है और प्रधानमंत्री सिंचाई योजना, सिंचाई योजना का लाभ किसानों को मिल रहा है, उनके खेतों में पानी पहुंच रहा है। इस तरह से किसानों के हित में अनेक काम आदरणीय मोदी जी के द्वारा भी हो रहा है। यहाँ छत्तीसगढ़ में हमारी सरकार है और इस सरकार को अभी मुश्किल से दो महीना होने को है। हम लोग भी किसानों के हित में बराबर काम किए हैं। पंद्रह साल जब हमारी सरकार थी तो मालूम होगा कि जहां दूरस्थ अंचलों में बिजली का पंप नहीं लगा सकते थे, ऐसे जगहों में सौर सुजला योजना में सौर प्लेट लगाकर वहां जहां किसानों के पास पानी का साधन है, तालाब है, नदी नाला है, कुआं है, ट्यूबवेल है, तो सौर सुजला योजना में उनको सौर प्लेट देकर पानी पहुंचाने का काम पंद्रह वर्षों में भी हुआ है। अभी भी हम लोग किसानों के हित के लिए प्रति एकड़ 21 क्विंटल धान खरीद रहे हैं। इकतीस सौ रुपया धान का कीमत देने का हमारा कमिटमेंट है। आज एमएसपी किसानों के खाता में आ रहा है, 48 घंटे में उनके खाता में आ जा रहा है, लेकिन जो अंतर की राशि है 917 रुपया ऐसा प्रति क्विंटल जो अंतर की राशि है, मैं यहाँ पर अन्नदाता किसान बंधुओं को आश्वस्त करना चाहूंगा कि बहुत जल्दी उनका जो अंतर की राशि है एक मुश्त एक बार में उनके खाते में हम लोग भेजने का काम करेंगे। तो इस तरह से किसानों के लिए हमारी ये सरकार यहाँ पर काम कर रही है और 18 लाख गरीबों का प्रधानमंत्री आवास बनाने का निर्णय लिए हैं। पिछले पांच वर्षों में छत्तीसगढ़ के अंदर जो गरीब लोग अपने हक से वंचित हो गए, उनका पक्का का मकान नहीं बना ग्रामीण क्षेत्रों में, ऐसे 18।